हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं कक्षा नौवीं मासिक मूल्यांकन माह अगस्त के विषय विज्ञान का पूरा सॉल्यूशन। जी हाँ स्टूडेंट्स, आपको पूरा सॉल्यूशन इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो बच्चों, इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि आपके सभी पेपर का सॉल्यूशन हमारे चैनल पर डेली अपलोड किया जा रहा है और जिन पेपर का सॉल्यूशन हो चुका है उन उन वीडियोज़ को देखने के लिए आप इस इस वीडियोज़ को देखने के बाद हमारे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो बच्चों, सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का जो निशान आपको लगाने को कहा गया है। तो देखिए, आपका सबसे पहला है चाल का एसआई मात्रक है। तो देखिए, चाल का एसआई मात्रक आपका मीटर पर सेकंड हो जाएगा। जी हाँ बच्चों, मीटर पर सेकंड आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला है मापन की एक मानक प्रणाली की रचना। तो बच्चों, इसका राइट आंसर आपका होगा बी वाला। जी हाँ, फ्रांसीसी द्वारा की गई, इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। इसके बाद अगला है आपका एक मीटर में। तो बच्चों, एक मीटर में इसका राइट आंसर आपका होगा एक हज़ार मिलीमीटर होते हैं। जी हाँ स्टूडेंट, इसका राइट आंसर सी होगा, हो जाएगा। इसके बाद आपका फोर्थ है स्टूडेंट। तो देखिए, फोर्थ में आपको जब जलवाष्प अवस्था में अवस्था से द्रव अवस्था में संघनित होता है तो बच्चों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी वाला। जी हाँ, घटते हुए वेग को इस तरीके से आपको लिख लेना है। चौथे का आंसर आपका सी मीन्स आपका जो है बी हो जाएगा आपका चौथे का आंसर, घटते हुए वेग को। इसके बाद आपका देखिए फिफ्थ है गुरुत्वाकर्षण बल। पांचवे का लिखा है आपका गुरुत्वाकर्षण बल। तो बच्चों उसका राइट आंसर हो जाएगा सभी वस्तुएं एक दूसरे पर लगाती है, इस तरीके से डी वाला। इसके बाद आपका छठवां है कोशिका सबसे पहले खालिस्तान के द्वारा खोजी गई थी। तो बच्चों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए वाला, रॉबर्ट हुक। जी हाँ बच्चों, रॉबर्ट हुक इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद आपका सातवां है, तो सातवें में आपको कोशिका की ऊर्जा करेंसी मीन्स ऊर्जा करेंसी आपको पूछी गई, तो इसका राइट आंसर आपको एटीपी लिखना है। जी हाँ, एटीपी, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ए वाला सातवें का। इसके बाद आपका आठवां है सल्फर डाइऑक्साइड यौगिक का रासायनिक सूत्र है। तो बच्चों रासायनिक सूत्र इसका एस ओ टू होता है, तो ए वाला जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका नौवां है, नौवां आयरन का प्रतीक है। तो बच्चों आयरन का प्रतीक आपका एफ ई होता है, एफ ई ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपका दसवां हरित लवक पादप को खालिस्तान रंग देता है। बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा हरा, सी वाला जो है आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न आपको यहाँ पूछा गया है। तो स्टूडेंट्स आप यहाँ देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न दो अंक के आपके प्रश्न है। सबसे पहला आपका कोशिका के किस भाग को कोशिकांग पाए जाते हैं। इसके बाद है आवास के आधार पर वर्गीकरण दिया था, आवास के आधार पर वर्गीकरण किसने दिया था, मीन्स दिया था लिखा है। तेरहवें में आपको पादप जगत के जल स्तर है। तो बच्चों तीसवा क्वेश्चन, तीसरा तेरहवा क्वेश्चन जो आपका है इसमें जो आपका जो शायद मिसप्रिंट हो सकता है, इसलिए इसके बाद आपका देखिए फोर्टीन है, किसी निकाय में त्वरण किसके कारण होता है। इसका आपका फिफ्टीन है कि पदार्थ के अणु एक दूसरे पर बल लगाते हैं, उस बल को क्या कहते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर देख लेते हैं आपका। तो देखिए आप यहाँ देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन मीन्स ग्यारहवें का आंसर आपका यहाँ पर है। तो बच्चों इसका राइट आंसर देखिए आपको लिखना है कोशिका द्रव्य, कोशिका झिल्ली और नाभिक के बीच मौजूद एक मोटी जेली जैसी पदार्थ होता है। इसके बाद आपको आगे लिखना है माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, प्लास्टिड्स जैसे विभिन्न कोशिका अंग कोशिका द्रव्य में मौजूद होते हैं। इसमें निर्जीव पदार्थ जैसे पानी, चीनी, खनिज, लिपिड, प्रोटीन भी शामिल है। इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर ये पूरा लिखना है। इसके बाद आपका बारहवां क्वेश्चन है, तो बारहवां क्वेश्चन का आंसर देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, आवास के आधार पर वर्गीकरण अरस्तु। जी हाँ, अरस्तु इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स ने किया था। इस तरीके से आपको लिखना है। और तेरहवां क्वेश्चन आपको जो जल स्तर मीन्स जल स्तर जीवों के बारे में, पादप जीवों के बारे में पूछा गया है, तो इसका आंसर जिस भी स्टूडेंट्स को पता हो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताएं ताकि सभी बच्चों की हेल्प हो सके। इसके बाद आपका फोर्टीन है, तो फोर्टीन बच्चों देखिए फोर्टीन आप यहाँ देख सकते हैं, आंसर आपको लिखना है वृत्ति पथ पर गति करते हुए पिंड पर केंद्र की ओर एक त्वरण लगता है जिसे अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। न्यूटन के अनुसार त्वरण सदैव किसी बल के कारण उत्पन्न होता है तथा बल की दिशा वही होती है जो त्वरण की होती है। इस तरीके से 14 का स्टूडेंट्स आपको ये पूरा आंसर लिख लेना है। इसके बाद आपका देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 बच जाता है। तो आपको यहाँ क्या बोला गया, पदार्थ के अणु एक दूसरे पर बल लगाते हैं, उस बल को जो है क्या कहते हैं। तो बच्चों इसको जो है पदार्थ के अणु एक दूसरे पर बल लगाते हैं, उस बल को आपको घर्षण बल आपको लिख लेना है। जी हाँ, घर्षण आपको लिख लेना है। जो घर्षण आपका राइट आंसर हो जाएगा 15 का घर्षण बल आपको लिख लेना है 15 में। इस तरीके से स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में हमने आपके सभी क्वेश्चन के आंसर दिए। तो आशा है, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए। डेली ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, और आपके सारे क्वेश्चन पेपर का आंसर इस चैनल पर अपलोड किया जा चुका है, तो उन्हें देखने के लिए आप वीडियो के जो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर पिन कमेंट बॉक्स में आपको लिंक दिया, वहाँ क्लिक करके सारे क्वेश्चन पेपर के आंसर कर सकते हैं।